नमस्कार मैं गुद्टे स्रफ अंडे डिजीपी बिहार ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि बहुत लोगों को कंफ्यूजन है कि तीसरे चरन के लॉकडाउन में साथ कुछ छूट है कोई छूट नहीं है कोई छूट नहीं है तीसरे चरन का लॉकडाउन की वैसे ही है जै सब्सक्राइब इसलिए इस बात को अची तरह समझना है मोटर साइक्टिन पर पास लेकर के गाड़ी में भी बहुत ज़ूड़ी काम से कहीं जाना हो तो ड्राइब कालावे सिर्थ दो आद्में बैटेंगे सब्सक्राइब करें लिए पास के बहुत जरूरी होने पर मेडिकल ग्राउंड पर आपको पास इसू होगा लेकिन उसमें विख्याल रहे डाइबर के लाव सिर्फ दोर आदमी अब छूट किसको है सभी प्रकार के मालवाहक महान चलेंगे और रक्षा स रक्षा संबंधी आपात कालिन से वाईंचालू रहेंगी और अवश्यक्स्यात्य कि नियुक्षण करेंगे कि यहां जो बवस्था बने हो उसके अंसार सहयोग करेंगे सीमा पाएंगे उनके उसकी निकोंगी उनके खाने पीने की बहुत ही अच्छी वेवस्था है सम्मान के साथ उनको उनके ब्लॉक में ले जाए जाएगा वहां करंटाइन सेंटर बना है वहां और रहेंगे जितने समय तक का समय बिताना है उतना बिता करके सुरच्छी तक में घरों को जाएंगे इसमें पूरी प्रसासन का डॉक्टर का स्वास्त से जुड़े हुए सभी कर्मचारियों का पूरा सहयोग करेंगे कहीं विवाद नहीं कहीं जंजट नहीं हमारे लोग भी बहुत कठ परिखितियों में जान जोखिम में डाल करके काम कर रहे हैं आपकी पूरी हमदर्दी है लेकि हम आपको बचाने के लिए बिहार को बचाने के लिए इस देश को बचाने के लिए हम आप पर यह जात्ति कर रहे हैं हमें माफ कर देंगे लेकि हमारा सहयोग करेंगे बेटे ब भुष्य हैं भारत की तकदीर हैं विहार के आनबान साम है उन्हें तो बहुत ही मर्यादा का बहुत ही अनसासन का पालंग करना है और पुलिस पर हमले भी कहीं कहीं हो जाते हैं मैं उन्हों को कहना चाहता हूं कि पुलिस पर प्रसासन पर और मेडिकल के कमशारियों पर कोई भी अगर हमला करता है बहुत ही जगन्य अपराद है उनके साथ सकत कानूनी कारवाई की जाएगी सैक्रों लोगों को जेल में भेजा गया है अब आद में उनका गुंड़ा पंजी में भी नाम लिख दिया जाएगा ताकि आगे के लिए उनको बहुत परिशानी हो और उसी में हो अंदाबाद में हो देश के किसी कोने में हो लेकि इस तरह का पोस्ट अगर करते हैं मुकदमा होगा आपको आज नकल पकड़ा जाएगा गुंड़ा रजिस्ट में आपका नाम दर्ज होगा आपका चार्शिट करेंगे स्पीडिक कायल कराएंगे सामपरदाय सद्व अगर आपको किसी वहालत में बिहार में बगड़ने नहीं दिया जाएगा यह भीरों की धर्ती है सांती की धर्ती है इस धर्ती की जनता को मैं प्रणाम करता हूं कि आपके सवयोग से यह लॉकडाउन सफल हुआ है आपके सवयोग से ही अभी तक बिहार बचा है बचाएं आगे वाला समय और खत्रे का है बहुत खत्रा सामने है अगर आप अगले 15-20 दिन तक बिहार को बचा लेंगे तो हम सब बच जाएंगे बिहार बच जाएगा यह देश बच जाएगा आप से मुखना